सभी को यह डर सता रहा है कि कोरोना की तीसरी लहर दस्तक दे सकती है, लेकिन अब इसकी संभावनाएँ कम हो गई है, ये कहना है कोविड प्रभारी रहे डॉक्टर अनिल डोंगरे का। ACN Bharat के मैनेजिंग एडिटर Arshad Khan से खास बातचीत में डॉक्टर डोंगरे ने स्पष्ट किया कि यदि कोरोना की तीसरी लहर आती है तो उससे निपटने की तैयारियाँ की जा चुकी है। ऑक्सीजन व दवाइयाँ पर्याप्त मात्रा में मौजूद है।
कोरोना की तीसरी लहर को लेकर अभी से जागरूक होना ज़रूरी है। निश्चित रूप से हम जो हमने जो पिछले दो कार्यकाल देखे हैं कोरोना के, यही कहा जाएगा कि उसका कार्यकाल रहा था कोरोना का, सैकड़ों लोगों ने अपनी जानें गंवा दी। तीसरी लहर को लेकर क्या तैयारियां हैं, यही जानेंगे हम कोविड प्रभारी रहे डॉक्टर डोंगरे से कि उन्होंने किस तरह की तैयारी की है आने वाले वक्त के लिए, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि सितंबर में तीसरी लहर आएगी, लेकिन सितंबर भी गुजर गया और अक्टूबर भी निकलने को तैयार है, ख़त्म होने वाला है अक्टूबर और नवंबर दस्तक देने वाला है। डॉक्टर अनिल डोंगरे, आपका स्वागत है। आप हमने पिछले दो जो लहर आई थी उसमें हमने आपको काफ़ी काम करता करते हुए देखा है, आपको प्रभार भी दिया गया था, कोविड प्रभारी बनाए गए थे आप, तमाम तरह के कैंप्स लगाए गए थे और कोशिश की गई थी कि ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट्स बचाए जा सकें, लेकिन फिर भी वो सफलता हासिल नहीं हुई। तो उससे कितनी सीख मिली है अब तीसरी लहर को लेकर?
जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं कि पिछली जो दो लहरें आई थी और जिसमें सेकंड लहर आई थी वो बहुत ख़तरनाक थी, उसमें काफ़ी अपन ने जानें भी गंवाई हैं। और ये बार बार ये सुनने में आ रहा था कि हाँ तीसरी लहर आ सकती है, अब अक्टूबर तक आ गया है, तो अभी तक तो कोई ऐसा अपने को अंदेशा या कुछ ऐसा मिला नहीं है कि जिससे तीसरी लहर आए। अभी कुछ दिन पहले आठ मरीज आए थे, जिसमें से सात डेल्टा का जो नया वेरिएंट है ए वाई वो पाए गए थे, लेकिन उनमें जो लक्षण पाए गए थे जिन मरीजों में वो इतने घातक नहीं थे कि अपन उसमें ये करें। फिर भी मेरी आपके Channel के माध्यम से सबको ये ये है कि आप सब ये समझें ना कि कोरोना भी चला गया है, सबके सब बिल्कुल मेरे हिसाब से मास्क पहनना और सोशल डिस्टेंसिंग काफ़ी हद तक भूल चुके हैं। तो ये लोगों को चेतावनी है कि वो अपना ध्यान रखें, मास्क कभी भी पहने। मास्क ही एक ऐसा जरिया है जो कि इस वायरस के ट्रांसमिशन को बचाता है।
जी, रूस की बात कही जा रही है, चीन की बात कही जा रही है, कहीं ना कहीं ऐसे समाचार आ रहे हैं जैसे चीन में लॉकडाउन कर दिया है और हिंदुस्तान के भी कुछ ऐसे मुख्तलिफ शहर हैं, ज़िले हैं जहाँ पर इस तरह की संख्या बढ़ रही है कोविड मरीज़ों की, चाहे वो महाराष्ट्र की बात करें, कर्नाटक की बात करें, तमिलनाडु की बात करें, तो वहाँ पर भी इस तरह के मरीज़ों की तादाद बढ़ रही है। रही बात Madhya Pradesh की, तो अभी Madhya Pradesh में ख़ासतौर पर Indore, Bhopal, जबलपुर, ग्वालियर की तरफ ध्यान देते हैं तो Indore में पेशेंट्स मिल रहे हैं और Bhopal में भी पेशेंट्स मिल रहे हैं।
जी बिल्कुल, अभी वैसे इतनी स्थिति ख़राब नहीं है, अभी बिल्कुल सात पेशेंट ही मिले हैं और बाकी एक कल परसों कुछ आठ पेशेंट मिले थे, आज तो दो ही पॉजिटिव आए हैं। अभी और आगे देखते हैं, तैयारी पूरी है अगर कोविड से लड़ने के लिए, तो मुझे नहीं लगता। और जो जितने इतने लक्षण जिन मरीजों को आ रहे हैं वो इतने घातक हैं, तो निश्चित घबराने की बात है, चिंता की बात है, लेकिन फिर मैं वही आपके Channel के माध्यम से सभी को एक बार फिर कहूँगा कि कोरोना को इतना आसान ना समझे। बाकी जो देशों में तुरंत लॉकडाउन इसलिए लगाया गया कि उन्हें पता है कि अल्टीमेटली लॉकडाउन लगाने से ही ये सफलता हासिल होती है। अपने देश में अगर देखा जाए तो कर्नाटक में भी दो तीन केसेस मिले हैं, Madhya Pradesh में भी कोई अन्य ज़िलों में भी केसेस मिले हैं, तो सावधानी बरतना तो बहुत आवश्यक है।
डॉक्टर साहब, हम आपसे ये जानना चाहते हैं, लॉकडाउन ही इसका इलाज है क्या दवाइयाँ इसका इलाज नहीं है? एक तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि आप मास्क का उपयोग करें, ये आप बार बार कह रहे हैं, और और दूसरी चीज़ ये कही गई कि हिंदुस्तान भर में सौ करोड़ से ज़्यादा वैक्सीनेशन हो गया है, तो क्या ये कारगर साबित नहीं होगा या आपने जो वैक्सीनेशन किया है इसका कोई असर नज़र नहीं आएगा? ऐसे कई सारे उदाहरण हैं जिसमें दो दो वैक्सीनेशन वैक्सीन लगाने के बावजूद भी लोगों की मृत्यु हो गई, उन्हें कोरोना हो गया।
नहीं, वैक्सीन तो बहुत ज़्यादा असरकारक है और शायद वैक्सीन ने ही अभी अपने देश को बचा रखा है। और फिर वैक्सीनेशन जिनको दो डोज लग गए हैं अगर उनको भी कोरोना तो हो सकता है, लेकिन उतना घातक बिल्कुल भी नहीं होगा कि जैसे पहले सेकेंड लेयर में एकदम बहुत ज़्यादा लोगों को लक्षण आते थे और वो अस्पताल जाके उनकी डेथ भी हो जाती थी। तो मुझे नहीं लगता कि क्योंकि इम्यूनिटी डेवलप होने के बाद में कोरोना इतना घातक होगा, तो वैक्सीनेशन पे तो बिल्कुल जोर है। और सभी से फिर से मेरा प्रयास ये रहेगा आपके माध्यम से कि वैक्सीनेशन के दोनों डोज पूर्ण तरह लगाएं और सुरक्षित हो जाएं।
आप आपकी बात मान ली भी जाए, अभी हमने ये भी देखा है कि सारे लोगों ने सिर्फ सर्टिफिकेट भर ले लिए हैं और त्योहारों का सीज़न चल रहा है, ऐसे में भीड़ भाड़ वाले क्षेत्र बन रहे हैं, लगातार भीड़ भाड़ बन रही है। अस्पतालों में भी हम देख रहे हैं कि संख्या लगातार मरीजों की बढ़ती चली जा रही है, तो क्या माना जाए इसको? अभी डेंगू का भी प्रकोप चल रहा है।
नहीं, डेंगू का प्रकोप ज़रूर है, लेकिन कोरोना का इतना नहीं है कि अस्पतालों में भीड़ बढ़ रही है। कोरोना के मरीज बहुत कम हैं डेंगू की मात्रा में। तो डेंगू का तो चल ही रहा है कि प्रशासन ने भी इस पर काफ़ी ये लिया है। सारे Indore प्रदेश में फॉगिंग हो रही है, सारा जितने भी मलेरिया और डेंगू के लिए जो भी कदम उठाए जा रहे हैं वो सब उठाए गए हैं।
निश्चित रूप से डॉक्टर साहब आप लगातार प्रयास कर रहे हैं, जिला प्रशासन भी कोशिश कर रहा है, कलेक्टर मनीष सिंह ने भी अभी हाल ही में डॉक्टर्स की मीटिंग ली थी, अस्पताल संचालकों की मीटिंग ली थी, उनसे कहा था कि थर्ड लेयर के लिए वो तैयार रहे। तो ऐसे कितने अस्पताल हैं जिन्हें चिन्हित कर लिया गया है? यदि कोई ऐसी यही कहा जाएगा कि दोबारा यदि कोरोना की आपदा आती है तो क्या व्यवस्थाएं प्रशासन के पास हैं?
प्रशासन पूरी तरह फुल इसमें तैयार है। सारे हॉस्पिटल जो पहले कोविड के लिए तैयार किए गए थे, जितने बड़े बड़े और छोटे हॉस्पिटल, उन सबको वापस से कोविड में अपन करने करने में तत्पर हैं। और राधा स्वामी तो तैयार है ही, अभी भी वो चल ही रहा है। वहाँ पर भी एक या दो पेशेंट जो भी पॉजिटिव आते हैं वो वहीं एडमिट किए जाते हैं और उन्हें प्रॉपर उपचार के बाद में ही वहाँ से रिलीज़ किया जाता है। तो प्रशासन और हेल्थ डिपार्टमेंट पूरी तरह तैयार है।
डॉक्टर साहब, एक चीज़ और जानना चाहते हैं, कोरोना के अंदर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है ऑक्सीजन, और सरकार ने कहा था कि तमाम अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट्स लगा दिए जाएंगे और एक हवा चली थी रेमडेसिविर इंजेक्शन को लेकर, तो क्या ये सारी दवाएं जो कोरोना पेशेंट्स को लगती हैं वो अब उतनी उपलब्ध हैं, उसके लिए मारामारी नहीं करना पड़ेगी, ऑक्सीजन सिलेंडर्स के लिए लोगों को दौड़ना नहीं पड़ेगा? यदि ऐसा मान भी लिया जाए कि Indore शहर जिसकी आबादी लगभग 50 लाख के आसपास है और हर अस्पताल में अगर 50-50 मरीज भी होते हैं कोरोना के, तो क्या आप उनका इलाज समय रहते कर पाएंगे?
बिल्कुल बिल्कुल, एमटीएच में और पीसी सिटी में दोनों जगह ऑक्सीजन के प्लांट लग चुके हैं और पीसी सिटी को भी पूरा तैयार किया जा चुका है। अगर कोरोना वापस से वापस होता है तो पीसी सिटी तैयार है अपने पास में, तो ऑक्सीजन की मुझे नहीं लगता कि अब वापस से ऐसी कमी होगी। और जहाँ तक इंजेक्शन का सवाल है तो इंजेक्शन भी अभी उतनी मात्रा में तो तैयार हैं, क्योंकि पहले एकदम बहुत ज़्यादा केसेस हो गए थे जिससे प्रोडक्शन और सप्लाई में थोड़ा सा दिक्कत आई थी, तो मुझे नहीं लगता कि अभी ऐसी कोई प्रॉब्लम आएगी।
मेरा अंतिम सवाल आपसे, क्या लगता है आपको थर्ड लेयर आएगी या ये समय रहते ख़त्म हो जाएगी? क्योंकि वैक्सीनेशन पूरे हिंदुस्तान हिंदुस्तान भर में हुआ है, ख़ासतौर पर हम Indore ज़िले की बात करें तो यहाँ पर भी तकरीबन पचानवे प्रतिशत से ज़्यादा लोग वैक्सीनेट हो चुके हैं। तो ये क्या थर्ड लेयर का असर होगा और होता है तो कितना ज़्यादा इस पर असर होगा और क्या लगता है क्या इसमें आप वापस मृत्यु दर बढ़ेगी या घटेगी?
आ, मुझे नहीं लगता, क्योंकि अभी ये मान के चलिए कि अक्टूबर तक आ गया है, काफ़ी समय हो गया है और वायरस के ट्रांसमिशन में मुश्किल सात या आठ दिन या मुश्किल से पंद्रह दिन तक लगते हैं, तो अभी तीन चार महीने तक तो कुछ ऐसा हुआ नहीं है। तो आगे भी होप करें कि थर्ड लेयर का आना थोड़ा सा डिफ़िकल्टी है, अगर आती भी है तो हम लोग उस चीज़ के लिए तैयार हैं।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर अनिल डोंगरे हमें बता रहे थे, जो कोविड प्रभावी प्रभारी भी रह चुके हैं और वर्तमान भी वो देख रहे हैं कोविड के पेशेंट्स को। Indore में जहाँ तक के कोविड पेशेंट्स की बात की जाती है तो पिछले कुछ दिनों में छः सात लोग ही आए थे और उनमें से सभी लोग स्वस्थ होकर चले गए। यदि थर्ड वेरिएंट आता है, यानी कि तीसरी लहर कोरोना की आती है, तो इसके लिए जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से तैयार है, हर मुसीबत से लड़ने के लिए तैयार है। अब की बार इंजेक्शन की भी कमी नहीं होगी और ऑक्सीजन की भी कमी नहीं होगी, ऐसा डॉक्टर अनिल डोंगरी का डोंगरे का कहना है। कैमरा पर्सन नरेंद्र गोस्वामी के साथ Arshad Khan, ACN Bharat, Indore.